देखिए एक लिमिट का क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है समझिएगा। लिमिट के क्वेश्चंस में अगर आप थोड़े भी लॉजिकल तरीके से करते हैं तो क्वेश्चंस को बहुत इजीली हैंडल कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए x tends to zero x e power x minus one upon one minus cos x. Obviously इसको एल हॉस्पिटल से कर सकते हैं, पर उससे भी अच्छा तरीका ये था कि अगर आप ध्यान देते तो ये x e power x minus one है और नीचे ये है two sine square x by two, right. तो आप एक काम कर सकते थे, यहाँ पर एक्स स्क्वायर बाय फोर ले लीजिए, यहाँ पर एक्स स्क्वायर बाय फोर का मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये तो हो गया बेटा वन। यहाँ पर ये x भी कैंसिल, एक टू भी कैंसिल, तो टू ऊपर आ गया, तो आपको मिला two into e power x minus one upon x, और e power x minus one upon x होता है वन, तो आंसर हो गया टू। यानी आप कितने इजीली क्वेश्चंस को कर सकते थे, बस आपके कंसेप्ट कितने स्ट्रांग हैं, फॉर्मूले कितने क्लियर हैं, सारी बातें इस पे डिपेंड करती हैं। ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है।